गर्भोडा रायगर्व जिला कॉंग्रेस के संकर्प शिविर में पहुंचे टियस बाबा वर कॉंग्रेस प्रदेश प्रवक्ता गर्भोडा प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के निर्देश अनुसार पूरे 36 गर में संकर्प शिविर का आयोजन किया जा रहा है जिसमें पूरे 90 विधानसभा के पोली बूत पोली बूत के प्रतीक सदस्य अगन से आमने सामने रीबरी वोकर प्रदेश स्तर के प्रमुक मीता म पूरेंद्र शर्म सुशिल शर्मा राइगर जिला अध्यक्ष्ट रामीन अरूं मालाकार सूलज तिवारी अनिल अगरवाल सचिन शर्मा कामता पटेल चक्रदर सिधार कुंज बिहारी सिधार थंडा राम बहरा उन सागर पटेल तथा लयूंगा विधानसभा के समस्त पो अंगरेश पार्टी ने संखल शीविरों का अविजन किया है इसके अंतरकर तिस बार हम लोगों ने पूरिंग बूर्ट को तारेट किया है अंगरेश पार्टी ये प्रयास कर रही है कि पूर्व में शुनाओं पर समय बूर्ट कमीटियां बनती थी और सेक्टर बनते थे इस बार हमारे नेता राहूल गांजीजी का ये प्रयास है कि ये अश्थाई बेर्श्थाक बजाए इस्थाई रूट से प्रतेग गाउं में बूर्ट है उसको नीमित रूट से बनाते राख जाए वहां पत्वदार्य कारी बनती किये जाए वहां सोचल मेजिया के भी कार करता हूं यह मारी शंगठन के प्यारी समय है इसके आधार पे अब जब जिन जिन विधान सबाओं में बूर्ट से कमेट्यों का घर्षन पूरा हो जा रहा है वहां संकल्प शुवित गायोडिक्या जा रहा है और जिसमें राहु जीन नारा दिया है वक्त्षाई बदलाओ बदलाओ को ताथ पर यह है कि कांगरेस्ट पार्टी से शक्ता ने बदलना चाहिए कांगरेस्ट पार्टी जिया है पूंजी पतियों के लिए या धनाध्य लोगों के लिए देश में पिछले शाड़े-चार साल में अनेक नियम कानूं में परिवतन किये गए जाए चर्त अधनी होता तो शक्तित गड़ में जहां बजट चेहार करोण हुआ करता हुआ आज की तारिक में तरासी हजार करोण होने के बावगी उतना गरीबों की संख्या 18,00,000 से बढ़के 62,00,000 ने गरीब और गरीब हुए हैं अमीर और अमीर हुए इसके अलावा नौजवानों क समय सामने रोजगार कि बड़ी समस्या है, सरकार हमारी जमीने ले बरी है, जबाऊ-कषी के बीकहाणinga रहा है, व हँए से चूना प्थर निकाला रहा है, वह बड़ी-बड़ी परक्षेय अलग रहे हैं, अन्सरा एं परिवत्चे ही रहे हैं, समस्या करता है और भारत के देश की जो समाजिक एक्ता है जिस पर बार बार अब कुठारा कहां कोने लगा है केंद्र की सरकार अपने सुझा के रुसार मूल भूस्वमिधान के मौलिक अधिकारों में परिवर्तन करने का प्रयाथ कर देए इसके दूर गामी प्रड़नाम बड़े ग बूस्वमिधान जी अभी नहीं नियूटी किया गया है चंदन यादाव जी कि ते सारे लोग शेतर में दवरा करके और हम चाहते हैं कांग्रेस पार्टी यह चाहती है कि इस बार कांग्रेस पार्टी में बूत लेवल के तमाम पोश्चन के कार्पाओं के इससे दारी हो उ उनकी बात सुनी जाएं उनकी बात को सुन करते हैं उनकी इससाफ योजना बनाया जाएं ताकि कांग्रेस पार्टी आने वाले समय में मजबूर भी समय चले अधिक अधिक नौजवानों का उस्वर देना अधिक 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 महिलाओं का उस्वर देना अधिक अधिक गर कुंदा गाल पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अभिशेक पल्लवा के प्रभावीर, निमीती तथा अतिरिक पुलिस अधीक्षक माहिश्वर नाग के मार्ग तर्शन वा मर्दापाल थाना प्रभारी के मेत्रित्वर में नकसल गस्ट सर्चिंग युतू पार्टी रवाना प्रण कोट मेटा तुम्री वाल जंगल के पास पूर से घंग ता लगाकर बैठे नकसलियों में पुलिस पार्टी की हत्या करने एवं हत्यार लूपने के नियत से अंधा दूंत फाइरिंग करने लगे, पुलिस पार्टी द्वारा आत्म सुरक्षार्च जवाबी कार्यव करने पर पुलिस के बढ़ते दवाब को देखते हुए, नकसली जन्गल की ओट भागने लगे जिनका पिछा करने पर एक नकसली जन मिलिशिया सदस्य बुकाल उर्फ बुकाली पिता गागरी को राम उनुबीस वर्ष साकिन कोट मेटा तुमुरी वाल थाना मर्दापाल ज करीब 20-30 नकसली तुमुरी वाल और बेडवा के बीच में है, पुलिस में दविस दे, दूसरी तरफ से साइडिंग भी आई, करीब 102 घंटे लगता साइडिंग चली उसमें हम भुकाली को पकड़ने में सफल हुए, पिछले पात वर्षों से ये नकसली संगछन में रही है बार बोर लेके चलती थी, जब दी नकसली पेडवा और तुमुरी वाल के बीच में आते हैं तो सक्रिय रहती थी, पुलिस पार्टे पर हमला कर दो पुलिस वालों की हत्या में सामिल थी, गाओं में दो लूट के केसे में इसके नाम है, त्री स्टरी पंचाइज चुनाओ और जो हिंसा विर्च यसमें यह सामिल थी, परती पांच केसों में इसके नामिजग है, और इसे भी इंत्रोगेशन करी कि जा रही है, काफी और केसे में उसने कबूल करी हैंजग में तो इंवर्टिग विर्च केसन में में जग पलें तीनी ठेम्री नाव झाय एक में आप जन्ताना फरकार दियर, जन्ताना फरकार फदरफी जन्मली किया फदरफी को पकड़ने में कामियाब हो रहें और इसमें तुम्रीवार जो माता पाल बैना छेतर हैं इसमें लहता दवाओ नक्सवलियों पर बाहरा है CNI News कोंडागां से घंश्यांग शर्माउर की रिपोर्ट अंबागर चौकी तीन माह से नहीं मिला वेतन नगर पंचायत के कंचारी कल करेंगे विरोध प्रदर्शन अंबागर चौकी वेतन की माम को लेकर नगर पंचायत के कंचारी 5 अप्रेल को सामुही का अवकाश लेकर नगर पंचायत कारियाले के सामने विरोध प्रदर्शन करेंगे कर्मचारियों की शिकायत है कि वेतन वुक्तान के मामले में उनके साथ पक्षपात किया जा रहा है तीन माहसे वेतन नहीं मिलने से आक्रोशित नगर पंचायत के कर्मचारी उप्यंत्री आरल सिन्ह कर्मचारियों की शिकायत है कि वेतन वुक्तान के मामले में पक्षप तक किया जा रहा है वेतन वुक्तान के लिए आवेदन एवन शिकायत किये जाने के बाद भी समस्या का निराकरण नहीं हो रहा है इसलिए अग उनके पास आंदोलन में जाने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा है तीन माहसे पगार नहीं मिलने से कंचारियों द्वारा पांच अप्रेल को धरना प्रदशन करने के मामले को लेकर नगर पंचायत अध्यक्षनिल मानिक पुरी नी बताया कि कंचारियों ने आंदोलन का आउटीमेटन दिया है फंड के अभाव में कंचारियों का वेतन रुक हुआ है शासन को सूचना भी गई है आबंटन आते ही सभी कंचारियों का वेतन बुक्तान किया जाएगा सीन आई नीजम्डागर चौकी से हदीप छाबरा की रिपोर्ट तुंगरगर भगवान श्री पशुराम जी की जयनती को लेकर श्री मारवारी गौद ब्राहमन समाज की बैठक हुई संपन तुंगरगर धर्म नगरी मी बिनाप 4 अप्रेल 2018 को श्री सत्यनारायन मंदर में आगामी भगवान श्री परशुराम जी की जयन्ती को लेकर श्री मारवारी गौथ ब्राहमं समाज के द्वारा एक बैठक संपन हुई बैठक में गौथ ब्राहleading समाज के पुरुष बड़ी संख्या शामिर हुए जिसमें समाज के पदाधिकारी एवं सा माज के लोगे की उपस्तिती में बैथक संपन हुई इस बैथक में निवनाय लिया गया कि आगामी दिना का थारह अप्रेल दो हुजार अथारह दिन गुद्धवार को शाम पांच बजे प्रचीन महावीर मंदर प्रांगन से भगवान श्री परशुराम जी की शोभा यात्र जोंगरगर से महिंजर शर्मा उफबंटी की रिपोर्ट राइपुर चतीजगर लार के नगर चौक स्थित शराब दुकान को अश्वनी नगर के पास शिफ्ट करनी की वजह से विगत हफते भर से अश्वनी नगर के रहवासी के द्वारा धरना दे रहे हैं आज से आम नागरिकों का साक्षर अभियान भी चलाया जा रहा है और राजिपाल को हस्ताक्षर अभियान वाला ग्यापन राजिपाल को सौपा जाएगा क्यूंकि सरकार के द्वारा घनी अबादी में शराब दुकान शुरू करनी के लिए यह कोई नई बात नहीं है जगें जगें भी भार वाले इलाकों में शराब दुकान चल रही है कल बड़ी भी विडंबना की बात है कि सरकार इंको ध्यान नहीं दे रही है कहीं ऐसा ना हो कि आम नागरिकों का गुस्सा फूट जाए शराब की वजह से C&I News राइपूर से छूटू यादव की रिपोर्ट राइपूर लार्खे नगर इगाह भाथा मैदान में आंगनबारी की सहायका उपसहायका एवं रसोया के द्वारा अपनी मांगों को लेकर विगत हफते 10 दिन से धरना प्रदर्शन कर रही है लेकिन आज मांगे पूरी नहीं होने पर उग्रा आंगोलन करने की बात कर रही है लेकिन आज आंगनबारी हजारों की संख्या में धरना प्रदर्शन करना कहियाने वाले दुनों में सरकार की नाप में दमना कर दे किया धरना प्रदर्शन उग्र होता हुआ दिखाई दे रहा है क की प्रदर्शन कारियों की भीन बढ़ती जा रही है CNI News राइपूर से छूटू यादव की रिपोर्ट राइपूर कांग्रेसी उने एपोर्ट में हो रही अमित शाह भाजपा की उन्टीग का किया विरोज शहर कॉंग्रेस अध्यक्ष विकास उपाध्यक्ष के नेत्रित्व में कॉंग्रेस भवन की सभागार की चप राइपूर भाजपा आरक्षन में न बदलाव करेगी और नहीं किसी को करने देगी भवानी पातना चार अप्रेल दो हजार अठार भवानी पातना भाजपा अध्यक्ष अमित शाह जोड़ीसा में जनसमुह को संबोधित करते हुए बड़ा बयान दिये हैं उनी ने आरक्षन को लेकर कहा है कि केंजर सरकार अनुसूचित जाती और अनुसूचित जनजाती समधायों के लिए आरक्षन नीती में न बदलाव करेगी नहीं किसी को ऐसा करने देगी यहाँ यह बताना जरूरी है कि अमित शाह अपने ओरिसा दौरे में जनसभा को संबोधित करते हुए यह बात कहे गए है इस दौरान अमित शाह ने नहीं भी एक दिलाया कि संब्धान में भी आरंबेट कर द्वारा तैयार अक्षन की नीटी में कोई परिवर्तन नहीं कर सकता निट शाह ने इस दौरान विपक्ष पर शिकंजा कस्ते हुए कहा कि मुझे तो एक बात समझ नहीं आती की बंद का आहवान क्यों किया गया जब प्रधान मंतरी ने लोगों को आशवासन दिया था कि उच्चतम यायाले के फैसले के खिलाफ सरकार तुनर विचार याचिका दायर करेगी शाह ने कहा कि बंद के दौरान हुई दस लोगों की मौत के लिए कॉम्ब्रेस सबसे ज़्यागा जिम्मेदार है CNI News राइपूर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट राइपूर 28 मार्च से 7 अपरेल 2018 तक चलने वाले 55 होकी टूर्नामेंट कार्यक्रम में शामिल हो प्रदेश के स्कूल शिक्षा मंतरी श्री के दार कशिक राइपुर कर प्रदेश के आदी मर जाती तथा अनुसूची जाती एवन स्कूल शिक्षा मंत्री श्री के दार कश्यप 28 मार्च 2018 सेकंड 7 अप्रेल 2018 तक चलने वाले होकी टूर्नामेंट जो राजधानी राइपुर के सरदार वल्लभाई पतेल इंटरनेशनल होकी स्टेडि 500 मीटर कच्ची शराग के सहित 1,000 किलो महुआ बरामक चार पुरुश आरुपियों के साथ एक महिला गिरफतार पूरा गाउं करता था महुआ शराग बनाने का काम बुलासपुर पुलिस की कार्यवाही बुल्हा के नागडी गाव में बन रही थी शराग सीएनाई उन्यूस बुलासपुर से संजय थारवानी की रिपोर्ट प्राइपुर आंगनबाडी कार्यकरताओं ने रैली से दिखाई ताकत एक किलो मीटर लंगी है रैली हजारों की संख्या में सडक पर उत्रे आंगनबाडी कार्यकरता पिछले 25 दिनों से हर्ताल पर है प्रदेशपर की आंगनबाडी कार्यकरता का नुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंग से मुलाकात के बाद भी नहीं निकला कोई नतीजा सीएन हाउस खेर में निकली आंगनबाडी कार्यकरताओं को पुलिस में बीचने रोका सीएनाई यूज रायपूर से गुरुशर्म सिंग वामरा की रिपोर्ट जग्दलपूर जंता कॉंग्रस सुप्रियो अजीद जोगी के हेलिकॉप्टर की इमजेंसी लेंडिंग मौसं खराब होने के चलते पाइलट में जग्दलपूर में कराई इमजेंसी लेंडिंग तीसरी बार अजीद जोगी का बंते वाड़ा प्रवास हुआ स्थगित आम सभा को करने वाले थे संबोधित सीएनाई यूज जग्दलपूर से बासुकी ठाकोर की रिपोर्ट जग्दलपूर इंद्रावती नदीनी गोता खोड दरसल प्रतिदिन की तरह पांच बच्चे क्रिकेट खेलनी के बाद इंद्रावती नदीनी नहानी गए गए थे नहानी के दोरान बच्चे गहराई में चले गए था न बच्चे तो किसी तरह बाहर निकल आए मगर दो बच्चे नहीं निकल पाए एक बालक तबरेज खांच ओदर वश्का है दूसरे की जानकारी पता की जा रही है मिनी जानकारी अनुसार अधूरी तयारी के साथ गोथा खोड पहुँचे गोथा खोरों के पाउँ सच सिलेंगर खोलने के लिए पाना नहीं मुनी के कारण नदी की उपरी सतह पर ही खोजबीन हो रही है रसी तक नहीं मुनी की बाद गोथा खोरोंने कही है सीएनाई म्यूज जगदलपूर से बासुकी ठाकोर की रिपोर्ट राइपोर स्मार्ट सीटी को धबा लगाते चौक चत्तीजगर की राजधानी राइपोर का नाम नकेवल स्मार्ट सीटी में शामिल किया गया है अपे तो स्वचता के नाम पर अभियान भी चलाया जाता है चत्तीजगर में सहकारिता आंदोलन के प्रनेता की स्मिती में शहर के लाखेनागर चौक पर बनाए गए स्मार्ट की फोटो और उससे फलांग दो फलांग की दूरी पर स्थित्लिनी चौक के स्टंप पर लगे विग्यापन शहर की सोच और नगरपालिक निगम के जिन्मेदार अधिकारियों की कार्यवाही पर प्रश्न चिन लगाते हैं शहर सुन्वर दिखे लिए है जिन्मेदारी सबकी है और सबको ऐसे स्विकार भी करना चाहिए C9 News राइपोर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट भातापारा ट्रक में एक्टिवा सवार दो महिला को लिया अपनी चपेट में आंधन बारी कार्य करता तोनी महिला गंभीर रूप से घायल ट्रक चालक को ग्रामीनों में दोरा कर पकड़े प्रामीनों में है भारी रोश खटना स्थल पर नहीं पहुंची है पुलिस भातापारा के ग्राम देवरी की घटना C9 News भातापारा से रिपोर्ट कोरिया स्कूली बस और आटो में भिरंत आटो चालक गंभीर रूप से घायल बस में सवार बच्चों को आए मामूली चोटे पंगुपारा चौक की घटना पतना पुलिस घटना स्थल के लिए रवाना C9 News कोरिया से रिपोर्ट निजेनी जिला अस्पताल में फिर बड़ी लापरवाही नस्पन्दी की महिला मरीज का स्वास्थे बगड़ा ऑपरेशन होने के बाद से लगातार हो रही ओर्टिया पर जनुनी डाक्टरों को जानकारी देने के बाद भी नहीं पहुंचे डाक्टर जिला अस्पताल में बोपहर में हुआ था पंद्रह महिला मरीजों का निश्यबंदी का ऑपरेशन C&I News मुंगेली से संजेट हावानी रिपोर्ट हम है आपका विश्वास हम है आपकी का वाज हम जरिया है आपकी भावनाओं का हम है आपका परुस्वा हम दिखाते है बुरी खबर हम है C&I News